ये तो आप जानते होंगे कि भारत तकनीकी क्षेत्र में 2014 के बाद जितना आगे बढ़ा है वो किसी से छुपा नहीं है। देश अब तक तकनीक को लेकर जापान और चीन पर अत्यधिक रूप से आश्रित था, लेकिन अब आत्मनिर्भर भारत का मंत्र कह लीजिए, जो चीन के मंसूबों पर पानी फेरने का बड़ा काम करने वाला है। और हाल ही में भारत ने सबसे ज़्यादा उन्नत और शानदार डिजिटल मैन्युफैक्चरिंग यूनिट की स्थापना कर दी है। दरअसल Noida में Z town India private limited company ने मैन्युफैक्चरिंग हब की स्थापना कर दी है, जहां एक साल के अंदर 10 मिलियन यानी कि एक करोड़ से भी ज़्यादा इलेक्ट्रॉनिक और ओडीएम डिवाइस की मैन्युफैक्चरिंग की जाएगी और यहाँ सबसे ज़्यादा एडवांस मशीनों का प्रयोग किया जाएगा ताकि क्वालिटी से कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया जा सके। बता दें कि स्मार्ट टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में भारत की विनिर्माण क्षमताओं को मजबूत करने के उद्देश्य से Hearable, Wearable और आईटी उपकरणों में ओडीएम यानी कि ओरिजिनल डिज़ाइन मैन्युफैक्चर बनने के लिए कारखाने की स्थापना की गई है। और तो और नई सुविधा पचास हज़ार वर्ग फुट के क्षेत्र में फैली हुई है और कारखाने में उन्नत टेस्टर के साथ 16 मैन्युफैक्चरिंग लाइन और प्रोडक्ट डेवलपमेंट के लिए एक विश्व स्तरीय इनोवेशन लैब बनाई गई है, जो दुनिया के बड़े-बड़े देशों को टक्कर देने वाली है। बता दें कि भारत में इलेक्ट्रॉनिक्स की लगभग 400 बिलियन यूनिट का योगदान करने की क्षमता है, जो कि करंट सप्लाई कैपेसिटी यानी कि 1 से 2% से ओवरऑल ग्लोबल चेन का 9 से 10% हिस्सा होगा। वहीं हम ये भी बता दें कि इस कंपनियों के प्रयासों ने एम्बिशन को रीसेट कर दिया है और जेटवर्क जैसी कंपनियां इस विजन को साकार करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रही हैं। बता दें कि जेट टाउन की नई ओडीएम सुविधा में मैन्युफैक्चर्ड प्रोडक्ट को एक अनुकूल योग मॉडल का उपयोग करके विकसित किया गया है, जो कंपनी को प्रोडक्ट फीचर्स को कस्टमाइज करके और ग्राहकों की आवश्यकताओं को ध्यान में रखते हुए डिवाइस में स्मार्ट तकनीक को नियंत्रित करने में सक्षम बनाता है। वहीं Zet Town India के मुख्य कार्यकारी अधिकारी ने कहा है कि जैसा कि हम वैश्विक मांग को पूरा करने के लिए अपने व्यापार मॉडल को बढ़ाते हैं, हम दुनिया में डिजाइन और मेड इन इंडिया Wearable और Hearable प्रोडक्ट का निर्माण करने वाले भारत के पहले लोगों में से एक होने की इच्छा रखते हैं। इससे आप समझ सकते हैं कि भारत के कदम किस ओर बढ़ रहे हैं, क्योंकि भारत के ये बढ़ते कदम दुनिया में अपनी छाप स्थापित करने का बड़ा काम करेंगे, जो चीन, जापान, साउथ कोरिया, ताइवान जैसे देशों को बड़ा झटका दे सकते हैं।